अलो दोस्तों आई हो आप लोग अच्छे होंगे आपका स्वागत है अलफा इस्टीट में और आज हम तीसरा लेक्चर पांच में चेप्टर का तीसरा लेक्चर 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 जैसे कि आपने पिछले वाले लेक्चर में पढ़ा हुआ था क्या पढ़ा हुआ 173 प्रिवास हैं उनके लच्छर आपने वहाटिक में पढ़के हो न स्टरीके से यह वो सेम तरीके समिक्राइब उसके उपर कोई कि depend नहीं करता यह बात करनी है ठीक है तो बाते बाटे बाई चलो शुरू करते हैं इस chapter को शुरू करते हैं क्या करने है बाई पहले लिख लो बाई heading डालो copy pen उठा लिया करो और क्या करने है heading डालिया करो स्वरी भौतिक अधिसोसर रासाइनिक अधिसोसर क्या होगा रासाइनिक अधिसोसर की बात करेगा बात समझ मैं chemical adsorption की बात करेगा किसकी बात करेगा chemical chemical adsorption की बात करेगा पहले बात समझ लेते हैं यह होता क्या है रासाइनिक क्या रासाइन का मतलब समझ के आप लोग रासाइन का मतलब भी समझ जाना चाहिए आपको देख के यह मतलब समझ जाना चाहिए रासाइन का मतलब होता है राइसायनिक अबिक्रिया करने वाला ठीक है तो कोई परमाड़ों किसी दूसरे परमाड़ों यानि अधिसोसक के उपर कह सकते हैं अधिसोसक के उपर अधिसोस से क्या कहेंगे अधिसोसक के उपर अधिसोस से राइसायनिक बंदों दोरा जैसे रासानिक बंद कौन-कौन से होते हैं, सासरी बंद होते हैं, आयनिक बंद भी हो सकते हैं, ठीक है, तो इन तरीके से बंदों से क्या कहेंगे, जो जुड़ा होगा, उसे क्या कहेंगे, रासानिक अधिसोसड कहेंगे, ठीक है, तो बात कर लेते हैं, भए लिख लेंगे, जब परिवासाई क्या लिखेंगे जब अधिसोसक के प्रिष्ट पर प्रिष्ट को मतलब समझते होना सत है प्रिष्ट पर अधिसोस्य द्वारा क्या कहेंगे जब अधिसोसक के प्रिष्ट पर प्रबल रायसायनिक बंधों द्वारा बंधों का मतलब क्या कह सकते हैं बंध का मतलब लिख लेना बैट बंध का मतलब बिच में लिख लेना प्राया किससे मतलब है इसका प्राया किससे मतलब है मतलब इसका मतलब सहसयोजी से किससे सहसयोजी या फिर कह सकते हैं उपसासयोजी या आइनिक ठीक है बाते समझ में आइनिक हो गया या उपसासयोजी लिख लेना ठीक है या लिख सकते हो, आयनिक लिख सकते हो, आदी लिख लेना, क्या लिखना, आदी, क्या लिखोंगे, आदी, ठीक है, इनकी बात कर, राइसायनिक प्रबल राइसायनिक बंधों द्वारा, प्रबल राइसायनिक बंधों द्वारा, क्या हो, जुडाव हो, जुडाव हो, द्वारा, जुडाव हो, उस प्रक्रम को, या उस जुडाव को, या उस प्रक्रम को, क्या कहेंगे बाइ, राइसायनिक अदिसोषड बोलेंगे, ठीक है, बाते समझे, राइसायनिक अदिसोषड कहते हैं, बाते समझे, इस तरीके से क्या बोलेंगे, राइसायनिक अदिसोषड कहते हैं, क्या बोलागे है, जब अदिसोषड के प्रिष्ट पर, क्या होता है, बहुतिक बंद होता है, या भौतिक बल जो होता है, बहुतिक बल, क्या होता है, वीक होता है, राइसायनिक क्या होता है, मजबूत होता है, स्ट्रॉंग होता है, ठीक है, यही बताया था मैंने ये बाते बताये थी यदि बंद है तो बंद की बात करेगा यदि आपका बल है तो बल की बात करेगा जो भी लिखना जाओ बल का मतलब बंद का मतलब यहां पर रेकिए ठीक है तो क्या होता है दोनों क्या होता है ये वाला कमजोर होता है ये वाला है मजबूत होते है तो बहुतिक वाले में बहुतिक बंद लगता था बात ही समझ गए इस तरीके से इसका definition होगा बात समझ गए आप लोग ठीक है अब मैं example दिखाऊंगा जैसे किसका किसका हो सकता है जैसे आपने reaction पढ़े होगी और संत्रिप्त हाइडो कार्वन के उपर हाइडोजनी करण कराना क्या कराना हाइडोजनी करण आपने पढ़ा होगा निकल की उपस्तिती में या पैलेडियम की उपस्तिती में या कोबाल की उपस्तिती में आपने पढ़ा होगा तो वहाँ पे लिखाया गया होगा कि भई इसकी उपसेते हैं यहां पर देखेंगे क्यों वह इसका क्रियावेदी यहीं भी आता है ठीक है बाते समझ में तो वहां पर वह काम ऐसे पर दिखा तो जैसे आपने रियक्शन एक पढ़ी होगी जिसको नहीं समझ मारा वह रियक्शन देख लिए समझ जाएगा जैसे मैं कहूं CH2 CH2 यह क्या होता है और संत्रिफ्ट हाइड हो का और संत्रिफ्ट को मतलब जिसमें है तो आप यह पढ़े होगे CS3 CS3 यह पढ़ाओगा आपने वहाँ पर पढ़ाओगा और जैसे निकल हुआ तो पहले मैं निकल लोगा और हाइड्रोजन लेता हूँ निकल लिया हूँ हाइड्रोजन लिया हूँ उनको जोड़ दिया जैसे जोड़ूंगा मैं क्या बनता है निकल क्या होता है निकल धातू है निकल क्या है धातू तो जैसे ठोस में पढ़ा होगा जैसे मैं कर दो निकल का एक रोड है या निकल के परमारू है तो निकल के पर हो गया यह मेटल हो गया ऐसी जुड़ता है ना उपर मेटल हो गया उपर मेटल हो गया ऐसी जुड़ता है मेटल ना बाते समझ माई इस तरीके से मेटल क्या होते हैं जुड़ते रहते हैं ठीक है बाते समझ गया या फिर इस तरीके से मेटल क्या होते हैं जुड़ते रहते है कई यह व्हाला वेकन खाली यह वहला यह खाली चाहिए कि नहीं इसका सतह यह क्राइब आप जानते है क्या करना है क्वाखल यकल कि ठोस है यह ठोस ही होती है ना दातू बाते समझ अब निकल के मान के चलो यह वारा था अब जैसे मैं बोल दो इसको यह अपना निकल था क्या था था ठीक है अब यह दूसरे निकल से जुड़ा होगा यह तीसरे निकल से जुड़ा होगा यह क्या होगा चौथे निकल से जुड़ा होगा यह नीचे निकल भी इसके जुड़ होगा है समझ गया है यह आपने उसके अंदर पढ़ा होगा ठीक है इसी तरीके से नीचे भी होगा निकल मान की चलो और भी बना लेते हैं निकल के देखते रहना भाई समझते रहना भाई खारा हूँ ठीक है वेकेंड खाली है कि नहीं मान के चलता हूँ मेरे पास इतना ही था ठीक है बात सोज मैं हाई यह क्या करेगा इसके बंद को वीक करेगा यह दूनों क्या होगे इसके सतय पे जाके जमा हो जाएंगे ठीक है तो अगली प्रोसेस होगा इसको मैं थोड़ सी इदर कर लेता हूं आगे लिखना चाहिए था इसको ठीक है लेकिन जगे नहीं है ठीक है जगे नहीं मैं इसी चीज को ऐसे लिखता हूं ठीक है धेर सारे हाइट हो जनूंगे धेर सारे हाइट हो जनूंगे मेरे ठीक है बाते समय मैं नीचे सिर्फ जोड रहा हूँ ठीक है कर रहा हूँ मैं नीचे जोड रहा हूँ ठीक है सायद दिख नहीं रहा होगा आपको दिख नहीं रहा होगा आपको मैं फिर से बना देता हूँ क्या करता हूँ मैं फिर से कर देता हूँ ठीक है आओ भाई इसको मैं लंब डूण को जोड़ों मैं यह वाला नीकल क्या रहा होगा कुछ इस तरी के सरा होगा हुआ मिम्युन जूड़ा किसी दूसरे से यह निकल किसी दूसरे से याईसे जुढ़ा होगा यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे आपने ठोस पढ़ा होगा तो वहाँ पढ़ा होगा इस चीज को पढ़ा था ना पढ़ा था की नहीं बहीं बताते रहे ना ठीक है बाते समझ गये इस तरीके से आपका जुड़ा होगा ठीक है मैं इतने ही लेता हूँ बहुत जादा नहीं लेता हूँ ठीक है इसके बात करूँ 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 इसकी ये सतय है रही होगी इसकी ये सतय है ये सतय होगी जो जगह खाली है इसकी सतय को बतारहा है क्या है कि दो जगासे बंदा होगा थी दू जगा में खालिए बात हेता है कि और बात हे 내용 ौश है यह इस तरीके से मैं इतने इदिका रहा हूं थीक है ये वालब बंद क्या करता है ये वालब बंद क्या करता है इधर भी जुडेंगे ऐसे पीछे भी जुडेंगे तो क्या करना मुझे दिखाना है बस एक छोटा सा पाट ही दिखाना मुझे तो क्या करेगा ये वालब बंद क्या करेगा ये वालब बंद जो अभी मजबूत था ये क्या करेगा कमजोर होगा क्या होगा कमजोर होगा ठीक है ये क्या करेगा इसके साथ जब जुड़ेगा ये जब इसके साथ जुड़ेगा ये क्या होगा आपस में तूटेंगे क्या होगे तूटेंगे बाते समझ में ये बंद तूटेंगे तो क्या कहेंगे ये यह तूटता जागा, चैसा यह पूरे तरह थोड़े जालता आग आगे लिख दो किया इसको निकिल हो ऎे नीचे वाले सवन रहा हूं ठीक है नीचे वाले काऊ, ऊपर वाले पाठ को ऐसे लिख देना वैसे ही लिख देना निखिल, निकिल, बात समझे वे दो इक बात करता हूँ यह इसके साथ जुड़ गया, यहाँ पे बनकी सत्यार पर जा करेंगा यह मानने के चलो में पास निकल के आता कोई धातू थी निकल के कोई धातू है ठीक है यह जा के उसके सता पर क्या करता है चिपक जाता है सता पर चिपकता है किस तरीके से इस तरीके से बंद बना के ठीक है वहाँ पर चिपकता आता है क्या था बहुतिक बंद फोर्स से यहां पर किस से जुटेगा रहसायनिक बंद क्या कहते है वैशायनिक बंद से जूटेग कि इसमझ गया है सो करता रहता है ठीट हैक तो भाई इसको लिख लेना है आपको ठीग है तो आप बात करते हैं यह यह रासा नहीं तो पहले रफ्क कर लो ठीक है पहले लिख लिख ले जो अधिसोसक होगा लिख लेना अधिसोसक का अधिसोसक का प्रिष्ट प्रिष्ट लिखो या सत्य लिखो बाते की यह अधिसोसक का प्रिष्ट आसंत्रिप्थ होता है क्या होता है आसंत्रिप्थ होता है ठीक है क्या होता है ये जो रेक्सिन करने के लिए तेजी से हो बाते करने के लिए तेजी से सुरुआत करे वो असंत्रिप्त होता है क्या होता है बाते समझे इस तरीकी से तो कहाँगे ये वाली जो सताती अब मैं बोलो ये वाला निकल क्या था असंत्रिप्ट था बिलकुल ने यह वाले निकल असंत्रिप्त था नहीं भाई इस वाले निकल को आप संत्रिप्त नहीं बोलोगे यह संत्रिप्त है संत्रिप्त का मतलब भर गया है क्या है जो भर गया उसको जरूरत है क्या खाने की नहीं जरूरत है आपका पेट भर जाए तो आपको कुछ खाने को खाओग किसी से अभी तक नहीं जूड़ा था अभी तक नहीं जूड़ा था लेकिन अब जूड़ गया था वो बाते समझ में इस तरीके से इसकी बात करेगा तो यह असंत्रिप थे यह असंत्रिप थे असंत्रिप थे लेकिन यह सब क्या है संत्रिप थे क्या है संत्रिप थे बाते सम संत्रित होगा जिसका पूरी वेकेंट यानि पूरी तरीके से आंसी कुरूप से खाली हो क्या हो आंसी कुरूप से खाली यह वाले इसके क्या होते हैं जगह आंसी कुरूप से खाली इसलिए रेक्शन कर जाता है ठीक है तो कुछ ही के साथ करता है हर धातू के साथ नहीं कर सक लो आगे लिखना आगे लिखे लेना भाई राइसानिक लिखना है लक्षड लिखना है क्या लिखना है लक्षड जो जो पॉइंट वहां पर लिखे तो वही पॉइंट लिखना है उसी तरीके से पढ़ना है उसी पॉइंट को एक दू एडिशनल हो सकते हैं लेकिं मैक्सिमा वही, पइंट हो आएंगे आपके, ठीक है, बात हें समझ मैं, तो लिख लेना भाई, क्या लिख होगे, रहासानिक अधि 764 के लक्षर, रहासानिक अधि 6imana के लक्षर, ठीक है, बात समझ गया, लक्षर देखना है भाई, प्रॉपर्टी क्या-क्या हो सकती, तो पहला लिख लेना वहाँ पहला कहते विश्ष्ष्ट की बात किया था किसकी बात किया था विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि एक क्या होता भई विशिष्ट प्रकृति होती है ठीक है कि विशिष्ट प्रकृति का मतब समझते हो किसी एक के लिए काम करगा जैसे हाइट जाना है तो वह सिर्फ पैलेडियंग के उपर जाके चिपक सकता है निकल के उपर चिपक सकता है और किसके उपर होग सकता है जैसे कोग जाकर सुपकते हैब कि यह किसी मैग्नीसियम को उपर चिपकते है तो नहीं चिपकते है थि ez क्या होता है विशिष्ट प्रकृति के मतलब ये लिखेंगे इसमें क्या लिखेंगे रायसायनिक अधिसोषड किसी विशिष्ट किसी विशिष्ट अधिसोषड किसी विशिष्ट अधिसोषड था अधिसोषड के लिए अधिसोषड के लिए लागू होती है समझे जैसे निकल हुआ निकल के उपर क्या लगाए था अपने हीट लगाए था वो शिफग अब मैं कहड़े आपको क्या करूआ आपके कहो मैं Mercury लगा दो, क्या लगा दो, Mercury लगा, चिपकेगा, बिल्कुल नहीं चिपकेगा या, क्या करोगे, आप HG लगा दो, क्या करोगे, ऐसे किसी से reaction नहीं करता है, बैचारा, तो क्या करेगा, इसे करेगा, क्या, नहीं करेगा, यह reaction नहीं करेगा, कोई अधिसोसर हो क्या कि आता है इसमें ऐसा कुछ नहीं कोई विक स्टोंगा क्या हो जोता है तो मैं लिखने लोगा भाई अनूतक्रमड़ी प्रक्रिती प्रक्रिती तो लिखेंगे भाई टो लिखेंगे राइसायनिक लिखते रहे ना भै राइसायनिक अधिसोशड एक एक अनूत क्रमडी प्रक्रम है अर्थाद क्या लिखेंगे अर्थाद इसका मतलब क्या हुआ राइसायनिक अभिक्रिया एक दिशा में चलेगी बाते समझ गया आपको ठीक है बाते समझ गया इस तरीके से कहेंगे किसी एक दिशाय में ही वो चलेगी यानि कि अनूत क्रमडी कहने के मतलब क्या है इस तरीके से क्या होगा इस तरीके जैसे निकिल में आपने क्या मिलाया था हाइटोजन मिलाया था तो यह क्या बनाता निकिल के उपर निकिल के उपर हाइटोजन हो हाइटोजन जुगए इस तरीके से जुड़ेगा तो इसको बोलेंगे यह अनुत क्रमडी अभिक्रिया है यह वाला प्रक्रम नहीं लगाएंगे यह वाला प्रक्रम नहीं है कौं सा प्रक्रम है यह वाला प्रक्रम बात कर लिए अब बात करते हैं अधिसोसक की इंथ company अदि सोफ़र कि इनत्याइल पी किस अधि텐स्योअ की राइसानिक Shelby ठीके तीसरी की बात कर लेते बशैजनें आप हैंशे की से gland रiblट के बारें बदें बताया था ता इस में क्या था दहारा सानिक उस्माघ § 1 जोता है तो बात करते इंथल्पिघर किसके बात करते इंथल्पी कि ए किसके बात कर लग दद कि एंथ हल पी तीसरे पॉइंटबर इस सोट ही कि इंथाल पी ठीक है, enthalpy तो क्या कहेंगे राशानिक अधिशोषर लिखने नब इसका राशानिक अधिशोषर अधिशोषर क्या होता है, राशानिक अधिशोषर क्या होता है एक उस्मा छेपी उस्मा छेपी प्रक्रम होता है क्या होता भई उस्मा छेपी प्रक्रम होता है बाते समझ के उस्मा छेपी प्रक्रम होता है अर्थात लिखेंगे क्या लिखेंगे अर्थात यहां पर अभिक्रिया हो रही है क्या और यह अभिक्रिया, राइसानिक अभिक्रिया के दौरान, क्या होती है? उस्मा बाहर निकलती है, ठीक है? बाहर निकलती है, ठीक है? बात है समझ गया, उस्मा क्या होती है? बाहर निकलती है, ठीक है? तो कहेंगे उस्मा छेपी प्रक्रम होता है, तो लिखेंगे बाई, नीचे लिख लेना, नीचे लिखो कि क्या? इसी में लिख लेना, एक नूट पॉइंट अरता, तथा, इस प्र यह ब की लो जूझ पर मोल की बात कर रहा है कितने जूल पर मोल की बाद मैंने लिख दिया हूँ अब इस दिखे दिख रहे हैं यहाँ दो सो से चार सो क्या होता कीलो जूल पर मोल उस्मा बाहर निकलती है उस्मा उस्मा निकलती है बाते समझ गहें क्या होती है क्या लिख है और निकलती है तहीं तृक्रम के दरान मुट्रम के दरान क्या होता है यहाँ पर ऑसी कौन हुआ उस्मा श्यपी कौन जादा हुआ यह वाला, राइसाणी की अधिसोसर क्या होगा? ज्यादा उसमा चेपी होगा। बातें समझ गये? वहाँ पर प्रबल विदु तब दुर्बल बल लगता था, इसलिए कम उसमा निकलती थी, यहाँ पर प्रबल लग रहा है, इसलिए ज़ादा उसमानिक लेए बात है समझ गए 600 चारसो के बीच में लग रहा है ठीक है उसकी प्रक्रती कैसी होगी उसकी प्रकृति कैसी होगी कौन सी प्रकृति वाले ज्यादा होंगे ठीक है कौन सी प्रकृति वाले ज्यादा छपकेंगे बाते समझ गए तो बात कर लेते हैं लिखते रहना आप लोग लिखते रहना बात समझ गए चौथे की बात कर लेते हैं किसकी बात करते हैं वहाँ पर बताया गया था आपको क्या होता गैस की प्रक्रिति कैसी क्रांतिक ताप यादि कुछ गैसों की प्रक्रिति कैसे होती जिसका क्रांतिक ताप प्रक्तिम लिखा था जिसका क्रांतिक ताप क्या होता जादा होता था वहाँ पर भावतिक अदिसुसर जादा होता था तो लिखेंगे बढ़ी चोथा तीसरा चोथा लिखेंगे गैस की प्रकृति यहां पर काम करना ये रैसाइनिक बनाने का। लिखेंगे गैस की प्रकृति के ऊपर नीरबर नहीं करता है, क्या लिखेंगे रायसानिक अधिसोसर गैस की प्रकृती पर निर्भर नहीं करता है ठीक है कोई भी गैस लाओ यह चीपकने वाला होगा यह क्या करेंगे चिपकेगा आपका कोई भी गैस लोगो तो कम चीपकेगा ही जो जिशु simplest चक्रेगा है एसा कुछ नहीं उसकी प्रकृति के उपर यानि अस overt नीकलतर नहीं रासाइनिक दिखने रहा होगा थोड़ा कम दिख रहा है ठीक है रासाइनिक अधिशोषड रासाइनिक अधिशोषड क्या होता रासाइनिक अधिशोषड क्या होता रासाइनिक ताप पर निर्भर नहीं करता है, क्या करता है, नहीं करता है, बाते समझ गए, निर्भर नहीं करता है, इसलिए क्या होता है, ये इसकी प्रक्यति पर निर्भर नहीं करता है, कोई पर गैस लेकर आओगे, वो क्या करेगा, फर्दर क्या करेगा, फर्दर जाके उससे चिपक सब्सक्राइब करदा गाम तो बात करते हैं इसकी बात कर लेतेँ वहां पर क्रांटिक टाप वीचे जदा होता लेकिन यहां पर इसके रहसानिक प्रक्रिति पर बनने के लिए कोई ताप की, ताप देने से कोई बंद तेजी से नहीं बनता है, अब क्रिया तेज होती है, ठीक है, बस तेज होती है, लेकिन बंद बनाने, जो बंद बंद रहा है न, यहाँ पर, बंद बनाने की बात कर रहा है न, तो बंद बनाने से को लेना देना नहीं है इसका, ठीक है, बा किन बात है इसको लिख लेना यह बात है तो नेक्ष बात करते हैं इस कि शेतर फल किसका अधी सोसक पर बात करना अब इसको लिकेंगे अधी तो सकी अधी शोषर का दिश्टिय रिष्टिय चे तरफल कि याँ पर हवाचना है तो मैं कहूं हवाल क्या है ना वो मैंने दिया हुआ है तरुजन अब इसको इसके उपर चिपकना है इसके उपर हाइटोजन यह पैलेडियम है निकिल कोई धातु है मेरे पास निकिल धातु है समझ लेना यह ब्लैक वाली निकिल धातु है ठीक है अब इसके उपर चिपकना है चिपकना है तो जितना ज्यादा इसका प्रिष्टी छेतरफल लगा यह दिखाई दे रहा है जो चाहिए डिंदे उसके को बहुता है इसनुक बहुरा बहुरा कि बात का। आप मैं इसके उपर निकल का धाटू जो हूँ आ Naruto बहुए है तो इसाएफ़ लगा दो यह यह भी नीकिल है इसका शेतर प्रिष्टी玪। जादा है इसका कम् पर भिज कर दो पूछू को किसके उपर ज्यादाच चिपकेगी जादा चिपकी बात कर सकते हो किसके उपार ज्यादा कर प्रक्लम हे पूरी तरिका से जादा हो गा, इस पे मोलेंगे, जादा हो रहा है, तो किस पर जादा चिपकsection की? क्यों कि इसका प्रिष्टी चहत्र फल मौझे है? जादा है, यानि कह सकते है रायसानिक अधी सोषपक के पुरे चहत्र फल बढ़ने से बढ़ जाता है क्या होता है राहसानिक के अधिसोसर जो होता है प्रिष्टी चेत्रफल बढ़ने से बढ़ जाता है उसी बात को लिख देना भई उसी बात को क्या करना है आपको लिख देना बाते समझ गए यही था कि जिसका चेत्रफल जाजा होगा उसका प्रिष्टी का चेत्रफल पूरे राइसायनिक अधिसोशड अधिसोशड के प्रिष्टिय छेत्रफल प्रिष्टिय छेत्रफल बढ़ने से बढ़ने से बढ़ता है क्या होता है बढ़ता है समझ गया है बिल्कु समझ गया है क्यों क्यों छेत्रफल क्या हो रहा है बढ़ रहा है बात है समझ गया है इस तरीके से बोलेंगे क्या, इसका छेतर फल क्या होता है, ब्रिद्धी हो जाती, क्या कहेंगे, छेतर फल की ब्रिद्धी होगी तो, इसका रासाइनी का दीसोसर क्या होगा, बढ़ जाएगा, अब यह मैंने बात बताईए, अब एक बात देख लो नो, एक बात देख लेना 음악 वही ऑदि cooked कर रहां वहीं कि मैं कहां और अधिस उसल कर इसका जिसका चैचतर पल जहाँ पे चिपक पक रहा है यह यह यहाँ यह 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 यहाँक टीज informing दौनों उसका रासानिक्स अधिसोसर जाना, बात समझ गए, नार्मन सी बात, बाहर से छेतरफल से मतलब नहीं, बाहर के जितने भी छेतरफल उसे लेना देना नहीं है, बस ये बाते ध्यान रखना, जहां पे वो क्या कर रहा है, जहां पे वो चिपक रहा है, जहां पे वो अधिसोसर करार है वहीं की बात करेगा उसी छेतरफल की बात करेगा बकिया बाहर के जितने भी है ना उनसे लेना देना नहीं जहां पर वो चिपक नहीं रहा है उसे लेना देना उनका नहीं है, बातें समझ गये, इस तरीके से बातें आप लोग समझ गये ओ, ठीक है, इस तरीके से बात करता है वो, छेतरफल देख लेना बैई, कोई पूछ दे ना गुमापिरा के तो भी कोई दिक्कत नहीं है, वो सब बता जाओ गए बटाग से काम कर जाना अब बात करते हैं सक्रियार उर्जा की, छटी की बात करते हैं, छटा क्या करता है? उर्जा की? वहाँ पर सक्रियार उर्जा क्या होनी चाहिए थी? क्या होती थी, वहाँ पे सक्रियर उजा क्या होती थी, निम्न होती थी, यहाँ पर क्या करेंगे, सक्रियर उजा क्या होती है, उच्छ होती है, अब देखो, क्यूं उच्छ होती है, यह समझ जाना, हेटिंग डालो सक्रियर उर्जा की यह पे 6.5 जो है उच्छ सक्रियर उर्जा लिख सकते हो उच्छ सक्रियर उर्जा अब एक बात समझना जैसे जैसे क्या होता है सक्रियर उर्जा क्या होती है लिखो के रासानिक अधि-160 की की सक्रियर उर्जा उच्छ होती है राइसायनिक अधिसोसर की सक्रियर उर्जा उच्छ होती है क्या होती है बाई उच्छ होती है क्या होती है उच्छ होती है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब क्या हुआ जो सक्रिर उड़ जाओगे उसकी जादा होगे क्यों कैसा क्यों ऐसा होता बाते समझ में ऐसा क्यों होता है ऐसा क्यों होता है देखो जैसे जैसे क्या करते हो सक्रिर उड़ उच्छ होने का मतलब है जैसे कि वह वह उत्पाद बनाना है उत्पाद बनाना है उसका बंद तूटेगा बंद बनाने में उनको क्या लगेगा टाइम लगेगा उरजा देनी पड़ेगी क्या करने देनी पड़ीगे, उर्जा देनी पड़ीगे, महाँ पर तो कोई ऐसा था, नहीं, बंद बनाना है, तो सिर्फ जोड़ना था लेके, अब जैसे मैं कर दू, निकिल था मेरे पास, क्या था, निकिल था हाइडोजन था, हेचटू था, हैquer कि या प्राइब क्या है hydrogen hydrogen सिंगल बॉंड hydrogen ऐ ही बात करेंगे अब बता इस बंद को पहले होगे तभी तो इनको बातो होगे ऐसी नहीं किया थे आपने आपने यही नहीं किया था देखो यहीं भी आपने किया हुआ था यहां पे मैंने फूर accommod entails लगाया था đây यह देखो अभ इसको तोड़ोगे तब तो इसको जोड़ोगे यहाँ अभी बात से में समझ भाई कर आजबर ना इसको हटाओगे तब यह पूरी लाइन बनेगी बाते समझ्झ गया इसको हटाओगे तब यह बनाओगे यानि कि इसको तोड़ना है और इसको जोड़ना है क्या करना है इसको तोड़ना है इसको जोड़ना है तो इसको उर्जा देनी पड़ेगी इसको तोड़ने के लिए और इसको बनाने के लिए क्या देनी पड़ेगी उर्जा देनी पड़ेगी आपको बनाने के लिए भी देनी पड़ क्या होती है जो minimum उर्जा होती है उसको उसकी जरूरत पढ़ती है सबसे कम उर्जा जो होती है उसी की जरूरत पढ़ती है उसी को सक्रियर उर्जा कहते है ठीक है अब इसको जो बनाने के लिए इसको तोड़ने के लिए जो उर्जा चाहिए और इसको बनाने के लिए जो दोन नहीं है मेरे पास चीन ही है चारकोल होता है चारकोल को क्या करना है चारकोल के उपर आपको गैस लगानी है कोई भी गैस लगा दो तो एस आ थे से च्पक प्रसट यह उपञा और या किया करेंगा बहुंत्त न Joze पग गयागी नहीं तो वही काम करना है लेकिन यहां पर रासाइनिक बंद बनाना है क्या करना है रासाइनिक बंद बनाना है यानि कि आपको इसको तोड़ना पड़ेगा फिर इसमें जोड़ना पड़ेगा इसमें पहले तो बोलेंगे इसमें उर्जा की जरूरत पड़ेगी क्या को रही उर्जा की जरूरत पड़ेगी तो कहेंगे इसलिए इसकी सक्रिय उर्जा क्या होती है जादा होती है बाते समझ गागी ठीक है तो बहुतिक वाले में कम होती लेकिन राइसानिक वाले में जादा होती है ठीक है तो लिख लिए इस बात को लिख लेना क्या होता है बात समझ गया है अब बात कर लेते हैं ताप का प्रभाव अब आपको मैंने पीछे वाले चप्टर में थोड़ा सा इसके वारे में डिसकस किया हुआ था वही वाली बात करेंगे जो अबिक्रिया है उसको ताप देने से क्या होता है अबिक्रिया का वेग क्या होता है बढ़ जाता है क्या करते है वेग बढ़ जाता है इसका मतलब अधिसोसर बढ़ जाएगा अधिसोसर क्या होगा बढ़ जाएगा उसी की बात कर रहा है भाई उस Effect of Temperature. ठीक है? Effect of Temperature की बात करें. Temperature का effect क्या आएगा? तो लिखोगे भाई, समानित. पहले तो ऐसे यहां पर दो काम करेगा. दोनों को मैं समझा दूँगा. क्या लिखेंगे पहले definition लिखना तो लिख लो भाई, समानित. मैं black से लिख देता हूँ. लिखोगे भाई, समानित. ताप बढ़ाने पर राइसायनिक अधिसोसर बढ़े जाए. जाता है, बढ़ जाता है. अब आगे का रिजन मैं लिख वाऊंगा, समझाने के बाद. क्या करने को आगे का रिजन मैं समझाऊंगा, लेगाने के बाद. जैसे मैं के दूँ, इसके अंदर राइसायनिक अभी ताप करे, या उपर है. ताप दोगे क्या करेगा अड़ों की उरजा बढ़ जा जाए किया करेगा अड़ों की रासायनिक उर्जा यानि काम तेज करेगा जैसे वह धीरे सबस्राइब ब grown और जैसे आप लेज़ी टाइब को भास बैटे बैटे पडिएखे पर आपको वाला व्राप पफटक्स निकल को भग लोगे भाते समझ मैं उसी तरीचे से बात करें चैसी तरीके से बढ़ने के बढ़ता बाते समझ मैं आब इसका मत्ब प्याहकरों कि यह बढ़ जाता है, जैसरो बढ़ेगा उर्जा उर्जा, रिधा कंख्षा वह बढ़ जाती है, जो प्रभावी ठकरों होते हैं, वह बढ़ जाते हैं, जब अडउ तेजी से टकराएंगे ना तो अपने अंदर से उर्जा तेजी से निकालेंगे और तेजी से निकालेंगे काम तेजी से करेंगे ठीक है तो बोलेंगे प्रभावी टकरों की संख्या बढ़ जाती है इसलिए ऐसा काम करता है तो लिख लेना भै उससा रिजन भी लिख सकते हो साथ में क् नहीं दिक्कत नहीं लिखों कि प्रभावी ठक्रों की बढ़ जाती जिससे अरह सानी अविक्रिय की दर क्या लिखों के ah can की है क्यूंकी ना कि क्योंकी प्रभावी me अब हाभी करूं टक्रों की संख्या क्या होती है बढ़ जाती है जिससे अविकरिया की दर अविकरिया की दर जिससे अविकरिया तेज होती है क्या होती है अविकरिया की दर बढ़ जाती है बाते सोज़ए अविकरिया की दर बढ़ जाती है तर राइसायनिक अधिसोषर राइसायनिक अधिसोषर बढ़ जाता है क्या होता है बढ़ जाता बाते समझगे राइसायनिक अधिसोषर क्या हो जाता है बढ़ जाता है बात समझगे इस तरीके से बात करेंगे इनकी अंदर इस तरीके से बात करेंगे ठीक है तो राइसायनिक अधिसोषर के लेच्छर जो होते है वो साथ लक्षर देख मैंने कितना लिखवा है बढ़ जाता है बाते आज की समझ में आगई होंगे आई होप आपको बाते समझ में आ गई होंगे इस तरीके से काम करना बै लिखना इसी तरीके से आपको पूरा एक्जाम में आ जाए ना बोल देखा बै क्या रासायनिक अधिसोषर की परिवासा लिखा होगे एदि वो बड़े नंबर में है तो उसका क्या लिखोगे उसका क्या लिखोगे उसका लिख लिख लोगे रासायनिक अधिसोषर को यह यह चीज़े प्रभावित करती हैं यह चीज़े इनकी लच्छडे होती हैं बाते समझ में बहुत तीका पूछे का तो बहुत तीका लिख लेंगे दोनों पूछ लेता दोनों लिख देना बाते समझ म इस तरीके से सारी छीज़े आप लोग लिख लोगे ठीक है तो भाई आज लेक्चर यहीं पर खतम करते हैं नेक्स लेक्चर ने तरीके से लिख जाएंगे वहाँ पे थोड़ से एक्साइटमेंट होगा थोड़ से अलग तरीके से पढ़ेंगे बात ही समझे चलो थैंक